सरोकार।
नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आप देख रहे हैं चार बजे की चार बड़ी खबरें। शुरुआत करते हैं पहली खबर से। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ तीन दिन के लिए उत्तराखंड के दौरे पर हैं और अपने तीन दिनों के दौरे पर सीएम योगी पौड़ी के यमकेश्वर पहुंचे, जहां सीएम योगी ने महंत अवैधनाथ की प्रतिमा का कुछ ही देर में अनावरण करेंगे। बता दें कि तीन, चार और पांच मई को सीएम उत्तराखंड दौरे पर ही रहेंगे। इसके अलावा पांच मई को सीएम योगी हरिद्वार जाएंगे। हरिद्वार में यूपी सरकार के होटल का उद्घाटन करेंगे। आपको बता दें कि तीन दिन के लिए सीएम योगी आदित्यनाथ अपने उत्तराखंड के दौरे पर है, जहां पे वो अपने पैतृक गांव भी जाएंगे। काफी समय बाद सीएम योगी आदित्यनाथ उत्तराखंड गए हैं, अपने पैतृक गांव भी जाएंगे। साथ ही साथ वो तीन दिनों के दौरे पर है। पौड़ी के यमकेश्वर पहुंचे, जहां सीएम योगी ने महंत अवैधनाथ की प्रतिमा का अनावरण भी किया है। और तस्वीरों में देख सकते हैं आप, जहां महंत अवैधनाथ की प्रतिमा का अनावरण करते हुए सीएम योगी आदित्यनाथ दिखाई दे रहे हैं। कई कार्यक्रम निर्धारित है सीएम योगी आदित्यनाथ के। तीन, चार, पांच मई को सीएम उत्तराखंड में रहेंगे। पांच को हरिद्वार जाएंगे, जहां हरिद्वार में यूपी सरकार के होटल का उद्घाटन भी करेंगे। तो सीएम योगी आदित्यनाथ का हर एक दौरा काफी अहम होता है और जहां भी जाते हैं पार्टी के कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों से मुलाकात करते हैं, अहम मुद्दों पर चर्चा भी होती है। और इसी कड़ी में सीएम योगी आदित्यनाथ जब उत्तराखंड पहुंचे हैं तो वहां पे भी उत्तराखंड के कई बड़े अधिकारियों, पार्टी के पदाधिकारियों और संगठन के कार्यकर्ताओं से मिलेंगे भी। और तस्वीरों में भी देख सकते हैं आप, जहां सीएम योगी आदित्यनाथ के साथ उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी, तीरथ सिंह रावत, त्रिवेंद्र सिंह रावत सभी मौजूद रहे इस मूर्ति के अनावरण के समय में भी। और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़ चुके हैं। गौरव, आज प्रतिमा का अनावरण किया है महंत अवैधनाथ की और इसके साथ ही वो अभी दो दिन और उत्तराखंड में ही रहने वाले, क्या कुछ कार्यक्रम और निर्धारित है सीएम के?
देखिए, जब योगी आदित्यनाथ दो हज़ार सत्रह में पहली बार मुख्यमंत्री बने तो उसके बाद लगातार उत्तराखंड के दौरे पर रहे, पर अब तक ऐसा नहीं हो पाया था कि किसी दौरे पर रहे हो, अपने गांव गए हो।
जी।
उनका गांव पौड़ी गढ़वाल जिले का जो पंचूर गांव है उनका, जो कि यमकेश्वर के पास पड़ता है, वहां पर उनका गांव है। पर अब तक तमाम दौरे रहे पर अब तक जा नहीं पाए थे। पर इस बार जब दोबारा उनको सत्ता हासिल हुई, दोबारा मुख्यमंत्री बने हैं, तो उनकी बहन शशि सिंह ने और उनकी माँ ने इच्छा जताई थी कि योगी अपने घर आए और घर आके मिले, क्योंकि लगभग लगभग अट्ठाईस साल बाद, यानी जब योगी आदित्यनाथ ने संन्यास लिया था, संन्यास लेने के बाद अब तक वो अपने घर नहीं गए हैं और अट्ठाईस साल बाद योगी आदित्यनाथ आज अपने घर जाएंगे। और शुरुआत हो गई है ढाई बजे लगभग लगभग वहाँ पर जॉली ग्रांटपुर एयरपोर्ट पर वहाँ उतर गए। तो इसके बाद राजकीय महाविद्यालय यानी गुरु गोरखनाथ राजकीय महाविद्यालय जो कि उनके पंचूर गांव से पास में ही स्थित है, वहाँ पर गुरु अवेद्यनाथ की, महंत अवेद्यनाथ की प्रतिमा का अनावरण किया। इसके साथ ही साथ अभी वहाँ पर दो दिन और रहेंगे। इसके साथ तीसरे दिन योगी आदित्यनाथ हरिद्वार में अलकनंदा होटल का शुभारंभ करेंगे और कई बड़े कार्यक्रम।
जी
इसके अलावा जो उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश का कई चीज़ों पर विवाद है बंटवारे को लेकर, उस पर भी चर्चा होगी। और साथ ही साथ चूंकि दौरा इसलिए अहम है क्योंकि दोबारा उनको सत्ता हासिल हुई है, इस दौरे पर उनसे उनके परिवार ने उनसे मिलने की इच्छा जताई थी, इसलिए योगी आदित्यनाथ आज उत्तराखंड दौरे पर पहुंचे और तीन दिन वहां पर रहेंगे।
जी गौरव, क्या कोई पारिवारिक कार्यक्रम में शामिल होने सीएम योगी आदित्यनाथ जा रहे हैं?
देखो, पारिवारिक कार्यक्रम तो वहां पर कोई नहीं, मैंने आपको बताया कि उनकी जब दोबारा उनको कुर्सी हासिल हुई, दोबारा मुख्यमंत्री बने, तो उनकी बहन शशि सिंह, उनकी माँ ने सावित्री देवी ने इच्छा जताई थी कि योगी दोबारा मुख्यमंत्री बनने के बाद यहाँ पर आएँ और बने, और इस बार उनकी इच्छा को पूर्ण करने वहाँ पर जा रहे हैं और अपने गांव पहुँच चुके हैं।
जी
गांव से थोड़ी दूर यमकेश्वर में इस समय मौजूद है, वहाँ पर उन्होंने गुरु अवेद्यनाथ की प्रतिमा का अनावरण किया है। अनावरण के बाद वो वहाँ पर रहेंगे, परिजनों के साथ समय बिताएंगे। उसके साथ ही साथ वहाँ पर जो राजकीय महाविद्यालय जहाँ पर उनके दोनों भाई भी पढ़ाते हैं, पदस्थ हैं, तो वहाँ पर भी चर्चा करेंगे। इसके साथ ही साथ परिजनों के साथ समय भी बिताएंगे। तो आज का उनका पूरा समय अगर हम बात करें तो पूरा समय उनका परिजनों के साथ बीतेगा। कल भी यम, यमकेश्वर में रहेंगे, कल भी तमाम योजनाओं पर चर्चा हो सकती है पुष्कर धामी के साथ, और परसों वो हरिद्वार में अलकनंदा होटल का शुभारंभ करेंगे।
जी गौरव, सीएम योगी आदित्यनाथ कहीं भी दौरे पर रहते हैं तो वहां पे पार्टी के कार्यकर्ता और पदाधिकारियों से भी मुलाकात करते हैं, और ऐसे में जब उत्तराखंड गए हैं तो वहां पे मुख्यमंत्री और पूर्व मुख्यमंत्रियों से तो मुलाकात हो गई, क्या उत्तराखंड उत्तर प्रदेश दोनों के विकास को लेकर भी चर्चा संभव है?
जी तो विकास तो एक चर्चा तो होगी क्योंकि उत्तराखंड बाद में बना है और मैं आपको बता दूं जिस महाविद्यालय में वो गए हैं वो उन्नीस सौ अंठानवे बना हुआ था और हालांकि दो हज़ार पाँच में उसको राजकीय महाविद्यालय बनाया गया। तो निश्चित रूप से उस विद्यालय से लगाव इनका शुरू से रहा है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि चूंकि उत्तराखंड पहले उत्तर प्रदेश का ही एक भाग था और उत्तराखंड अलग राज्य बना है, तो निश्चित रूप से वहाँ पर जो कार्यकर्ता है और चूंकि वहाँ पर लगातार दूसरी बार यहाँ पर सरकार बनी, जो मिथक यहाँ सैंतीस साल बाद टूटा था वहाँ पर भी मिथक टूटा है। हालांकि मिथक वहाँ पर ये टूटा है कि जो मुख्यमंत्री है चुनाव हारता है, चुनाव हारने के बावजूद वो सरकार चली जाती है, पर यहाँ पर पुष्कर धामी ने खटीमा से चुनाव हारे भी है, पर यहाँ पर दोबारा उनको मुख्यमंत्री बनाया गया। तो निश्चित रूप से यहाँ पर जो कार्यकर्ताओं में और जो लोग हैं उनमें बिल्कुल जोश की बात है कि उत्साह है। खासतौर पर योगी आदित्यनाथ यहाँ पर दोबारा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं और उनका गृह जनपद जो है वो पौड़ी गढ़वाल जिले का पंचूर गाँव है। तो निश्चित रूप से वहाँ पर एक उत्सव का माहौल है जिसको लेकर लगातार तैयारियां चल रही थी, जिसकी तैयारियां खुद पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज की देखरेख में चल रही थी। साथ ही साथ त्रिवेंद्र सिंह रावत जो कि पूर्व मुख्यमंत्री हैं, वो भी वहां पर लगातार तैयारियों का जायजा ले, तो बड़ा कार्यक्रम वहां पर किए जाएंगे और निश्चित रूप से वहां पर कार्यकर्ताओं में और वहां के जो निवासियों में खासा उत्साह है योगी के उत्तराखंड दौरे को लेकर।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़े थे। तो उत्तराखंड के दौरे पर हैं सीएम योगी आदित्यनाथ और कई सालों के बाद अपने घर जा रहे हैं, अपने परिवार से मिलेंगे, पैतृक गांव जाएंगे, वहां पे इस वक्त जो कुछ भी विकास हुआ है, बदलाव हुआ है, उसका जायजा भी लेंगे सीएम योगी आदित्यनाथ। रुक करते हैं अगली खबर का। संभल में ईद के मौके पर हिंसक झड़प हुई। बताया जा रहा है कि पुरानी रंजिश के चलते दो गुटों के बीच पथराव और फायरिंग हुई है। हिंसक झड़प और जमकर हुई फायरिंग में चार लोग घायल हो गए हैं। हिंसक झड़प का ये पूरा मामला असमोली थाना के सदीरनपुर का बताया जा रहा है। तो सदीरनपुर गांव का ये मामला बताया जा रहा है, जहां पुरानी रंजिश को लेकर दो गुट आपस में भिड़ गए, जमकर पथराव हुआ, फायरिंग हुई और कई लोग इसमें घायल भी बताए जा रहे हैं। तो ईद के मौके पर हिंसक झड़प की खबर सामने आ रही है संभल से। तस्वीरों में देख सकते हैं आप किस तरह से जम के लाठी डंडे चले हैं दो गुटों के बीच। पुरानी रंजिश के चलते ये हिंसक झड़प हुई है। ईद का मौका है जहां पुलिस प्रशासन अलर्ट है। त्योहारों के मद्देनजर पुलिस प्रशासन चप्पे चप्पे पे मौजूद है और इन सब के बीच कहीं ना कहीं ये जो मामला सामने आया है कई सवाल खड़े करता है।
थाना असमौली के अंतर्गत ग्राम सधीरनपुर से आज सुबह यह जानकारी प्राप्त हुई कि दो पक्षों के बीच में आपस में पुराने विवाद को लेकर संघर्ष हो गया है, जिसमें दोनों तरफ से ईंट पत्थर चलने व अवैध शस्त्रों से फायरिंग की सूचना प्राप्त हुई है। मौके पर पुलिस के द्वारा जांच की जा रही है। यह प्राप्त हुआ है कि दोनों ही पक्ष मुस्लिम समुदाय से संबंध रखते हैं। एक पक्ष से गुलाम मुर्तजा व फिरोज घायल हुए हैं, दूसरे पक्ष से मुजीब घायल हुए हैं। तीनों जो घायल हैं उनको उपचार हेतु रवाना किया गया है। मौके पर जो अन्य अभियुक्त हैं उनकी गिरफ्तारी का प्रयास चल रहा है। थाना असमौली के अंतर्गत ग्राम सधीरनपुर से आज सुबह यह जानकारी प्राप्त हुई कि दो पक्षों के बीच में आपस में पुराने विवाद को लेकर।
हिंसक झड़प देखने को मिली है दो गुटों के बीच, लाठी डंडे पथराव के साथ साथ फायरिंग की खबर भी सामने आई है। राजधानी लखनऊ में कोरोना ने रफ्तार पकड़ी है। कोरोना के इक्कीस नए मरीज मिले हैं और कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या एक सौ अट्ठाईस हुई है। बता दें कि स्कूली बच्चे भी लगातार कोरोना से संक्रमित हो रहे हैं। कोरोना के मामले लगातार सामने आ रहे हैं। एक्टिव केसों की बात करें तो वो अब एक सौ अट्ठाईस हो गए हैं लखनऊ में और एक बार फिर इक्कीस नए मामले सामने आए हैं। अगर बात करें संक्रमितों की तो इस वक्त सबसे ज्यादा स्कूली बच्चे संक्रमित हो रहे हैं।
और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़ चुके हैं। गौरव, लखनऊ में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं, स्कूली बच्चे भी संक्रमित हो रहे हैं, इसके पीछे क्या वजह नजर आ रही है? क्या ये कोई नया वेरिएंट है जो कि बच्चों पे ही सबसे ज्यादा असर डाल रहा है?
इसके पहले जब ओमिक्रॉन आया था दिसंबर जनवरी फरवरी में, तब भी बताया जा रहा था कि बच्चों पर संक्रमित करेगा, बच्चों में संक्रमण बढ़ेगा, पर यहाँ पर वो अनुमान भी जो कयास लगाए गए वो तो भी निराधार थे। और इस बार भी कयास लगाया जा रहा है कि बच्चों में संक्रमण बढ़ेगा। मैं आपको बता दूं कि बच्चों चूंकि स्कूल खुले हुए हैं और कोरोना संक्रमण तेज़ी से बढ़ता है, अगर टीचर को होता है तो निश्चित रूप से बच्चों को भी हो जाता है। और बच्चों में हालांकि इम्यूनिटी बहुत अच्छी होती है, पर चूंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती है बच्चों में जो नहीं हो पाती है, एक मेडिकल इम्यूनिटी होती है, एक चरण होता है जो दर पर दर एज के साथ बढ़ता है, यानी उम्र के साथ बढ़ता है, तो वो निश्चित जो उम्र कम उम्र के बच्चे होते हैं उनमें इम्यूनिटी पावर फैक्टर उतना ज़्यादा नहीं होता है, तो निश्चित रूप से वहाँ पर उनके संक्रमण के चांसेस बनते हैं। और ये कारण है कि यहाँ पर संक्रमण लगातार फैल रहा है।
जी
इक्कीस केस फिर आए और एक सौ अट्ठाईस केस तुरंत हो गए हैं, यानी जो अब अब तक के केस है। पर निश्चित रूप से यहाँ पर अगर हम बात करें तो जब पिछली लहरों की बात करें तो ओमिक्रॉन की बात करें, लगातार केस बढ़ रहे थे, पर चूंकि मृत्यु दर बहुत कम थी और चिंता की बात नहीं थी, और जो भी लोग संक्रमित हुए थे उन्होंने घर खुद को आइसोलेट करके इलाज कर लिया था। और वहीं अगर बात करें तो स्कूल खोले हुए, स्कूल खुलते हैं तो स्कूल निश्चित रूप से खुलने के कारण बच्चों के संक्रमण के मामले बढ़ते हैं।
जी
पर मैं देख रहा हूँ जिस तरह से गर्मी के कारण स्कूल को साढ़े ग्यारह साढ़े बारह कर दिया गया है और आने वाले समय हो सकता है स्कूल बंद भी कर दिया जाए और ऑनलाइन पढ़ाई की जाए। तो निश्चित रूप से यहाँ पर बड़ा फैसला प्रशासन को लेना पड़ेगा और बच्चों को संक्रमण से बचाना है। और साथ ही साथ अगर हम कोविड वैक्सीनेशन की बात करें, लगभग लगभग उत्तर प्रदेश में इकतीस करोड़ का वैक्सीनेशन हो चुका है।
जी
तो निश्चित रूप से जिनका वैक्सीनेशन हुआ है और बारह से अठारह साल के बच्चों का वैक्सीनेशन चल रहा है और माना जा रहा है कि पाँच से लेकर बारह साल तक के बच्चों का वैक्सीनेशन भी जो अभियान है बहुत जल्द शुरू होगा। तो निश्चित रूप से यहाँ पर वैक्सीन कोरोना से बचाएगी भी और संक्रमण की दर क्या निर्धारित करती है, मृत्यु दर क्या होती है, ये बात विचार करने वाली होगी और इसी से हम तो निपटना होगा।
जी गौरव, बच्चे अक्सर अपने परिवार से ही अच्छी और बुरी सीख लेते हैं, तो कहीं ना कहीं जो बच्चे संक्रमित हो रहे हैं तो बड़ों का ही असर माना जाना चाहिए, क्योंकि बड़े जब मास्क नहीं लगा रहे हैं तो बच्चों में भी आदत छूट रही है, क्योंकि अच्छी आदतें बच्चे जल्दी अडॉप्ट करते हैं।
जी
हमने देखा कि छोटे छोटे बच्चे भी मास्क लगाना शुरू कर चुके थे, लेकिन अब बड़ों ने भी मास्क हटा दिया, लापरवाही करी है तो बच्चों ने भी करी है।
जी
क्या कहेंगे इस पे?
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, आपने बिल्कुल सत्य बात कही। पर सबसे समस्या यहाँ पर यह है कि बच्चे जब स्कूल जाते हैं तो वहाँ मास्क लगाते हैं, सैनिटाइजर उपयोग करते हैं, वहाँ पर उनका तापमान लिया जाता है। पर जब बच्चे घर आते हैं तो घर पर वो गाइडलाइंस फॉलो नहीं की जाती है। और अगर चूंकि हमने दूसरी लहर देखी थी, दूसरी लहर में लगातार मौत हो रही थी, मृत्यु दर काफ़ी ज़्यादा थी, इसके चलते लोग अपने बच्चों से भी दूर रह रहे थे। मैं आपको बता दूं कि लोग इस तरह से जीवन यापन कर रहे थे कि अगर नौकरी करके आते भी थे तो अलग कमरा बनाया हुआ था, उस कमरे में अलग रहते थे, कपड़े अलग धोते थे, तमाम तरह की उन्होंने गाइडलाइंस खुद के लिए बना रखी थी। पर जिस तरह से हम देख रहे हैं कोरोना की जो तीसरी लहर आई थी ओमिक्रॉन, उससे बहुत बड़ा संकट पैदा नहीं होता, तो अब कोरोना को लोगों ने हल्के में लेना शुरू कर दिया है। उनका ये मानना भी है कोरोना के साथ ही हमको जीना है और जब मृत्यु दर बढ़ती है तब जरूर लोगों के मन में विचार आता है कि अब हमको एक जो गाइडलाइंस उनको फॉलो करना है।
बच्चों से भी दूर रखना है, खुद भी मास्क लगाना है और बच्चों को भी मास्क लगवाए रखना है।
जी, और जिस तरह से लापरवाही देखने को मिल रही है लोगों के बीच, क्या कहेंगे, क्या एक बार फिर सख्ती करनी पड़ेगी लोगों को जागरूक करने के लिए?
देख देख सख्ती तो बहुत जरूरी है, बिना सख्ती के बिना तो काम नहीं चलेगा। उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा राज्य है, अगर आबादी की बात करें तो देश विश्व का पांचवा सबसे बड़ा देश बन जाएगा उत्तर प्रदेश। तो बड़ी आबादी यहाँ पर हो, आबादी के हिसाब से यहाँ पर विशेष गाइडलाइन नहीं पड़े। हालांकि योगी आदित्यनाथ लगातार रणनीति बना रहा है, तीन रंग के साथ लगातार बैठक कर रहे हैं। लखनऊ, मुरादाबाद, नोएडा, गाजियाबाद समेत कई महानगरों में मास्क अनिवार्य किया गया, पर अब भी लोग मास्क नहीं लगा रहे हैं। तो निश्चित रूप से यहाँ पर सख्ती दिखाने पड़ी जिससे लोग मास्क लगाएं और दूरियों को बचाने के लिए यहाँ पर जो तरह के प्रोग्राम भी होते हैं, तमाम तरह मेले भी लगते हैं, साप्ताहिक बाजार लगते हैं, वहाँ पर भी कुछ सख्ती दिखानी पड़ी जिससे कि इस तरह का कोरोना संक्रमण आगे फैल ना पाए।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़े थे। तो सीधे तौर पर सख्ती करने की जरूरत है, क्योंकि सख्ती के बाद ही लापरवाही पे लगाम लगाई जा सकती है। एक बार फिर कोरोना के मामले बढ़ने लग गए हैं और ज्यादा मामले बढ़े उससे पहले जरूरी है कि हम कोविड से बचाव शुरू करें। रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। ईद का त्योहार हमारे देश के मुख्य त्योहारों में से एक है। रमजान के पाक महीने के आखिरी दिन जब चांद का दीदार होता है तो उसके अगले दिन ईद मनाई जाती है। इसे मीठी ईद के नाम से भी जाना जाता है। वहीं ईद को रमजान महीने के अंत का प्रतीक भी माना जाता है। विशेष समुदाय के लोग इस दिन गरीबों को दान देते हैं। आज ईद के त्योहार को प्रदेश के सभी इलाकों में शांतिपूर्ण तरीके से मनाया जा रहा है। तस्वीरों में देख सकते हैं आप, आगरा, अलीगढ़, फिरोजाबाद, औरैया, अयोध्या, रायबरेली सभी जगह से तस्वीरें सामने आई हैं ईद की, जहां ईद की नमाज अदा की गई है। शांतिपूर्ण तरीके से ईद की नमाज अदा की गई। सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद दिखाई दी। पुलिस प्रशासन हर तरफ अलर्ट रहा। सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम रहे। पुलिस प्रशासन ने आला अधिकारियों के साथ पैदल मार्च कर भी जायजा लिया। साथ ही साथ सभी बड़े नेताओं ने भी ईद की शुभकामनाएं दी हैं देशवासियों को। तस्वीरों में भी देख सकते हैं आप, पूरे इंतजाम किए गए थे। कोविड गाइडलाइंस भी जारी करी गई थी। कोविड के चलते भी ईद के मौके में कोई खलल ना पड़े इसके लिए भी दिशा निर्देश जारी किए गए थे। सड़कों पर नमाज ना अदा की जाए इसके लिए भी आदेश दिए गए थे, जिसका पालन किया गया है। और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए औरैया से हम संवाददाता जाहिद अख्तर जुड़ चुके हैं। जाहिद, आज ईद का त्योहार मनाया जा रहा है, क्या कुछ जानकारी है, आज कैसा माहौल देखने को मिला? क्योंकि पुलिस प्रशासन अलर्ट था, शांतिपूर्ण तरीके से त्योहार मनाया गया है। क्या कहीं से कोई ऐसी खबर जो पुलिस प्रशासन पर सवाल उठाती हो?
बता दूं वर्मा के निर्देश पर चप्पे चप्पे पर हर मस्जिद के बाहर, हर चौराहे और चौराहों पर और ईदगाहों पर मस्जिद सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। वहीं मुस्लिम समुदाय के लोग नमाज पढ़ने के लिए एकत्रित होकर ईदगाह में एकत्रित हुए, वहीं नमाज अदा की।
जी
उसके बाद एक दूसरे को गले मिलकर मुबारकबाद दी गई।
जी, तो क्या सरकार द्वारा जारी की गई सभी निर्देशों का पालन किया गया है आज ईद के मौके पर?
जैसा कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जो भी निर्देश दिए गए उन नियमों का पूरी तरीके से सभी लोगों ने पालन किया है।
जी, और जिस तरह से आदेश दिया गया था कि सड़कों पे नमाज अदा नहीं की जाएगी, तो क्या मस्जिदों और ईदगाहों में ही नमाज अदा की गई है ईद की?
जी, मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा आदेश दिया गया था कि मस्जिदों में ही नमाज अदा करें और सड़कों पर नमाज अदा न की जाए, तो आज ईद का एक बड़ा ही पर्व दिन है मुस्लिम समुदाय के लिए, तो उन्होंने मस्जिदों में और अपनी ईदगाहों में ही नमाज अदा की।
जी, सुरक्षा व्यवस्था की बात करें तो क्या उसमें कोई कमी देखने को मिली?
सुरक्षा व्यवस्था की अगर बात की जाए तो सुबह से ही पुलिस मौके पर रही, अपर पुलिस अधीक्षक ईदगाह के बाहर रहे और सुबह prime tv ने उनसे बातचीत भी की थी। उन्होंने बताया कि सुरक्षा व्यवस्था के खासतौर से इंतजाम भी किए गए। इसी प्रकार जिला अधिकारी से भी बातचीत की थी, उन्होंने बताया कि इंस्पेक्टर मंदिर के द्वारा भी तैनाती की गई, जगह जगह सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम किए जा जाएंगे, किसी किस्म की हरकत करने वाले पर खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
जी, कोरोना का माहौल भी देखने को मिल रहा है, जहां एक तरफ त्योहार है तो वहीं कोरोना के मामले भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं, तो इसको देखते हुए लोग क्या जागरूक हैं या फिर बाजारों में भीड़ देखने को मिल रही है और बिना मास्क के लोग घूम रहे हैं?
जैसा कि देखा जाए कोरोना का माहौल दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, माहौल खराब होता जा रहा है, हर बाजारों में और लोगों को सुरक्षा देखने बिना मास्क के लोग ज्यादातर देखने को मिल रहे हैं। हॉस्पिटल की बात की जाए डॉक्टर वगैरह या कुछ ऑफिसर टाइप के वही लगाए रहते हैं, बाकी बिना मास्क के लोग घूमने वाले हैं।
जी जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ औरैया से संवाददाता जाहिद अख्तर जुड़े थे। चार बजे की चार बड़ी खबरों में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस।